हेलो एवरीवन, स्वागत है फिर से हमारे YouTube channel C G P S C A B C D के इस यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो के अंदर हम labour law act अर्थात shram kanoon adhinyam से संबंधित ये तीसरा वीडियो होगा। ठीक है, तीसरा वीडियो। इससे पहले हमने दो वीडियोस को कवर कर लिया है। इन दोनों वीडियोस के अंदर 10-10 क्वेश्चन का हमने एनालिसिस किया और इस प्रकार 20 क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन बस कहने के लिए 20 क्वेश्चन थे, परंतु उसके एक्सप्लेनेशन से अगर देखेंगे तो आपको 50 से भी ज़्यादा क्वेश्चंस आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा और उसका एक्सप्लेनेशन भी मुझे बहुत हद तक बहुत अच्छा लगा। ठीक है, तो इस वीडियो के अंदर भी हम 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और आपको वहाँ पे बहुत ध्यान से उसको नोट डाउन करना है और एनालिसिस करते चलना है। ठीक है, ये क्योंकि ये एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सीजी labour inspector रिक्रूटमेंट 2023 की दृष्टि से। ठीक है ना, चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है कि कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न अधिनियम के अनुसार निम्नलिखित में से किस कार्य को यौन उत्पीड़न में नहीं, मतलब वह यौन उत्पीड़न नहीं कहा जाता है। ठीक है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, इसमें चार ऑप्शन है, उसमें ये बताना है बेसिकली कि चार में से कौन ऐसा ऑप्शन है जिसके, जिसको महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न अधिनियम के श्रेणी में नहीं रखा जाएगा। ठीक है, तो पहला है यौन संबंध बनाने की मांग एवं अनुरोध, दूसरा यौन संबंधी टिप्पणी, तीसरा है खराब शारीरिक संपर्क, या फिर चौथा है ऑफिस केबिन में बैठक। तो ये चौथा ऑप्शन है, option number D, office cabin में बैठक, इसे उस यौन उत्पीड़न के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये ऑफिस में केबिन में बैठना जो है उसके जो कार्य है उस कार्य से संबंधित है, उसके कार्य के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, इसलिए हम इसको उत्पीड़न के संबंधी मतलब उत्पीड़न के श्रेणी में नहीं रखेंगे। ठीक है, जैसे ये सब, ये तीनों जो है इनको हम उत्पीड़न के श्रेणी में रखेंगे। यौन संबंधी किसी को अगर एब्यूज, सेक्सुअल एब्यूज कर रहे हैं, गाली दे रहे हैं, तो ये यौन संबंधी टिप्पणी होगा। ठीक है, किसी के ऊपर कमेंट पास कर रहे हैं, ये भी होगा। ठीक है, खारी खराब शारीरिक संपर्क, किसी को अगर गलत तरीके से आप टच कर रहे हैं, ये सबको इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। एक और भी याद रखिएगा कि अगर आप किसी को पोर्नोग्राफी दिखाते हैं तो भी उसको इसके अंतर्गत रखा जाएगा। ठीक है ना, पोर्नोग्राफी दिखाना, इसको भी यौन उत्पीड़न के कैटेगरी में रखा जाता है। ठीक है, ठीक है, या फिर गंदी टिप्पणी करना, यौन संबंधी टिप्पणी, ये सब रखा जाता है। तो ये सब याद रखिएगा। ये पहला क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन था और इसका ऑप्शन नंबर डी सही आंसर था। ठीक है ना, चलिए, हाँ, हमारा दूसरा प्रश्न है कि मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है। ठीक है, सही, देखिए ये क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, सही नहीं है कि जगह सही है पूछना है, यहाँ पे क्वेश्चन रहेगा। ठीक है ना, मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है। ठीक है, यहाँ पे तीन कथन दिया गया है, इन तीनों कथने के को देखते हुए हमको बताना है कि कौन कौन सा जो है इसमें सही है और फिर सही विकल्प का यहाँ पे चयन करना है। यह सिर्फ केवल कार्यालयों में, सरकारी कार्यालयों में ही लागू होता है, क्या सही है क्या? नहीं, गलत है। ये सभी संस्थाओं में लागू होता है, ठीक है, या फिर उन्हीं कार्यालयों में लागू होता है जिनमें 10 से अधिक कर्मचारी होते हैं। तो ये वाला दूसरा कथन सही है। तीसरा, यह अधिनियम गर्भवती महिला कर्मचारियों को समवेतन मातृत्व अवकाश का अधिकार देता है, ये भी सही है। इस प्रकार दूसरा और तीसरा कथन जो हमारा सही है और इसका ऑप्शन नंबर बी होगा हमारा सही आंसर, ठीक है। तो इस अधिनियम के तहत मातृत्व लाभ अधिनियम 1961 के तहत उन सभी कार्यालयों में जहां पर 10 से अधिक श्रमिक होते हैं वहां पर उन महिलाओं को ये अधिकार प्रदान करता है। क्या अधिकार? कि उन्हें संवेतन के साथ, ठीक है, मतलब वेतन सहित कितने, 12 सप्ताह, ठीक है। पहले के वीडियो में इसको एक बार मैं शायद बताया हूँ, 12 सप्ताह का छूट देता है, अवकाश देता है, किसके वेतन के साथ, याद रखिएगा। साथ ही साथ पच्चीस सौ रुपये का, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का चिकित्सा सहायता राशि भी प्रदान किया जाता है। इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, ठीक है ना। चलिए तीसरा प्रश्न, तीसरा प्रश्न है कि एक कर्मचारी जो एक कार्यालय में एक वर्ष से अधिक समय से कार्यरत है, लेकिन उसके नियोक्ता द्वारा बिना किसी उचित कारण के उसे बर्खास्त कर दिया गया है, इस मामले को खाली स्थान के तहत सुलझाया जाएगा। कौन सा अधिनियम है जिसके तहत इस मामला को सुलझाया जाएगा? ठीक है, ये हमको बताना है। औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947, न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948, मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 के तहत इस पूरे मामले को सुलझाया जाएगा, ठीक है। और इसको सुलझाएगा कौन? तो ये उपयुक्त सर, देखिए अगर कोई बर्खास्त किया जा रहा है तो उसके बर्खास्तगी तभी हो सकती है जब कोई उपयुक्त सरकारी कार्यालय या फिर संबंधित प्राधिकारी की अनुमति पर बर्खास्त किया जा सकता है उसे, ठीक है। या फिर इस अधिनियम के 1947 के तहत बर्खास्तगी से पहले यहाँ पे वैध कारण बताना होगा, ठीक है, वैध कारण बताना होगा कि आखिर क्यों उसे बर्खास्त किया जा रहा है, ठीक है, याद रखिएगा। तो ये था औद्योगिक विवाद अधिनियम 1947 के अंतर्गत, ये तीसरा प्रश्न का आंसर, ठीक है। चौथा प्रश्न, चौथा प्रश्न है कि, कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद ट्रेड यूनियन बनाने की स्वतंत्रता देता है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कौन सा संविधान का कौन सा अनुच्छेद ट्रेड यूनियन बनाने की स्वतंत्रता देता है? अनुच्छेद 23, अनुच्छेद उन्नीस एक सी, अनुच्छेद 24 या फिर अनुच्छेद 14। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 19 जो, अच्छा अनुच्छेद आर्टिकल नंबर जो 19 है वो किससे संबंधित है? ये स्वतंत्रता का अधिकार देता है, ठीक है ना, फ्रीडम ऑफ ठीक है, मतलब स्वतंत्रता का अधिकार देता है हमको। इस स्वतंत्रता के अधिकार के अंदर जो उन्नीस एक का सी का जो आर्टिकल है, ये जो है हमको ट्रेड यूनियन बनाने की स्वतंत्रता देता है। ठीक है, संघ या यूनियन बनाने की स्वतंत्रता देता है। ठीक है, संघ या फिर यूनियन बनाने की स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस एक सी के द्वारा दिया जाता है। जैसे जो ट्रेड यूनियन जो अधिनियम है, याद रखिएगा, ट्रेड यूनियन जो अधिनियम या एक्ट है ये 1926 में पारित हुआ था, परंतु इसको 2001 में संशोधित किया गया था। ठीक है, 2001 में इसका संशोधन किया गया है 2001 के अंदर। इतना चीज़ याद रखिएगा। अनुच्छेद 23 जो है शोषण के विरुद्ध अधिकार से संबंधित है। ठीक है, अनुच्छेद 24 जो है बालात् श्रम से संबंधित है, या फिर बोल सकते हैं शोषण के विरुद्ध के अधिकार, ये तो 23 हो गया। चौबीसवां जो है बाल श्रम से संबंधित है। ठीक है, आगे के हम क्वेश्चंस में देखेंगे तो इसका जो आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस एक सी। ठीक है ना, पांचवा प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न हमारा है कि सही कथन का चयन करें कि ये चारों में से कौन सा कथन जो है सही है। पहला, संविधान के अनुच्छेद उनचालीस डी में यह कल्पना की गई है कि पुरुषों और महिलाओं को समान काम के लिए समान वेतन मिलना चाहिए। ये पहले के वीडियो में भी हम देखा था कि अनुच्छेद उनचालीस जो है वो महिला और पुरुषों को समान कार्य के लिए समान वेतन की बात करती है। इस प्रकार ये जो है सही है। ठीक है, पहला कथन जो है सही है। दूसरा देखते हैं, मतलब यही तो आंसर है क्योंकि सही तो बोला है तो हमारा यही आंसर हो जाएगा, मतलब बाकी के तीन जो है ये गलत होगा तभी तो एक सही होगा। बॉन्डेड लेबर सिस्टम अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन, नहीं, ये बॉन्डेड लेबर सिस्टम अधिनियम जो है ये उन्नीस सौ सत्तावन का नहीं, परंतु ये जो है उन्नीस सौ छिहत्तर का है, 1976 का है, याद रखिएगा। 1976 में इसको पारित किया गया था। ठीक है, पारित किया गया था। दूसरा, बाल श्रम निषेध और उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ उन्यासी, ये उन्नीस सौ उन्यासी का नहीं है, ये भी गलत है, ये है उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ छियासी में इसको पारित किया गया था। तीसरा, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 23 बाल श्रम पर प्रतिबंध लगाता है, ये तो गलत है ही, क्योंकि बाल श्रम पर प्रति, प्रति, प्रतिबंध कौन लगाता है, अनुच्छेद 23 नहीं बल्कि जो अनुच्छेद नंबर 24 है, आर्टिकल 24, ये बाल श्रम पर प्रतिबंध लगाता है। ठीक है, बाल श्रम पर प्रतिबंध मतलब कि 14 वर्ष से कम के उम्र के जो बच्चे हैं उन्हें खतरनाक कार्य में शामिल नहीं किया जाएगा। ठीक है, तो ये आर्टिकल नंबर 24 है। ठीक है, 23 किससे संबंधित है, शोषण के विरुद्ध के अधिकार से संबंधित है। ठीक है, शोषण से संबंधित है। ठीक है, तो ये था हमारा पांचवा प्रश्न। छठवां प्रश्न देखते हैं।
छठवां प्रश्न है कि कर्मचारी भविष्य निधि, ठीक है, कर्मचारी भविष्य निधि योजना का निर्माण किसने किया था? कर्मचारी भविष्य निधि मतलब एम्प्लॉय में एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, ईपीएफ कहते हैं, आपने सुना होगा, ईपीएफ एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, कर्मचारी भविष्य निधि। इसका, इस योजना का शुरुआत किसने किया था? चिकित्सा लाभ परिषद द्वारा, ईएसआईसी द्वारा, ईएसआईसी द्वारा, या फिर राज्य सरकार द्वारा, या फिर केंद्र सरकार द्वारा, कौन इसको शुरू किया था? इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, केंद्र सरकार। केंद्र सरकार ने शुरुआत किया था। कर्मचारी कर्मचारी भविष्य निधि की शुरुआत केंद्र सरकार के द्वारा किया गया था, जो कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन, ठीक है ना, याद रखिएगा क्या कि कर्मचारी भविष्य निधि, इसके बाद आगे का लिख रहा हूं, और विविध और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन, इस अधिनियम के तहत ही कर्मचारी भविष्य निधि की स्थापना किया गया था, इस योजना को लाया गया था, ठीक है। इस योजना का जो प्रबंधन होता है वो ईपीएफओ, ठीक है, ईपीएफओ के द्वारा किया जाता है। कर्म, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसकी देखरेख किया जाता है, ठीक है। ये जो ईपीएफओ के अंदर, इसके अंदर वो सभी संस्था आते हैं, ठीक है, ये सभी कार्यालय आते हैं जहां पर कितने 20 से अधिक कर्मचारी हों, कितने से 20 से अधिक कर्मचारी हों, याद रखिएगा। ऐसे सारे कार्यालय जहां पे 20 से अधिक कर्मचारी कार्यरत हों वो इसके अंतर्गत आता है और ईपीएफ कर्मचारी भविष्य निधि योजना जो है वहां पे लागू किया जाता है, ठीक है। इसका सही आंसर था ऑप्शन नंबर डी। चलिए सातवां प्रश्न देखते हैं। सातवां प्रश्न है कि बाल श्रम निषेध विनियमन अधिनियम 1986 के तहत एक बाल श्रमिक के रूप में पात्र होने के लिए अधिकतम आयु क्या है? ठीक है, तो वो है चौवन सॉरी चौ, चौदह वर्ष, ठीक है। अधिकतम आयु क्या होना चाहिए? चौदह वर्ष। चौदह वर्ष के बाद का है तो उसको हम बाल श्रम के अंतर्गत नहीं रखेंगे, चौदह वर्ष या फिर उससे कम, ठीक है, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा चौदह वर्ष। तो चौदह वर्ष या उससे कम के जितने भी बालक हैं उनको हम बाल श्रमिक के रूप में हम ए, क्या बोलते हैं उस श्रेणी के अंतर्गत रखते हैं, ठीक है। ये हमारा जो संविधान का अनुच्छेद नंबर जो चौबीस है, ठीक है, आर्टिकल नंबर चौबीस, वो यह बताता है कि चौदह वर्ष से कम, ठीक है, चौदह वर्ष से कम के जितने भी बालक हैं, ठीक है, उनको कारखाने में, ठीक है, कारखाना या फिर खनन, ठीक है, या फिर कोई भी खतरनाक कार्य, ठीक है, जहाँ पे ऐसी उद्योग जहाँ पे खतरनाक कार्य हो रहे हों वहाँ पे उन्हें नियोजित नहीं किया जाएगा, ठीक है।
देखिए जो मूल बाल श्रम अधिनियम है, याद रखिएगा एक चीज मैं बता रहा हूँ फैक्ट, मूल बाल श्रम अधिनियम, मूल बाल श्रम अधिनियम, इसके तहत जो देश के 18 ऐसे उद्योग हैं जिनको खतरनाक उद्योग की दर्जा दिया गया है। 18, ये ये बस डाटा याद रखिएगा, अट्ठारह, अट्ठारह, अट्ठारह खतरनाक उद्योगों को इसमें शामिल किया गया है, जिसमें 14 वर्ष तक के कम बच्चों को वहाँ पे उद्योग में नहीं शामिल किया जाएगा, उनको नियोजित नहीं किया जाएगा। 14 वर्ष से कम के उम्र के जो बच्चे होते हैं उनको आप जनरली यहाँ पे जैसे कोई पारिवारिक उद्यम है तो वहाँ पे कार्य करते आपने देखा होगा, या फिर जो मनोरंजन के जो उद्योग होते हैं वहाँ पे वो थोड़ा बहुत काम करते हैं। बाकी ये 18 ऐसे हैं जिस उद्योग में उनके लिए जो है काम कराना वर्जित है। ठीक है, चलिए आठवां प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है, हम्म, आठवां प्रश्न है हमारा कि कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न अधिनियम कब पारित किया गया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन कि कार्यस्थल पर जो महिलाओं का यौन उत्पीड़न अधिनियम जो है उसको लागू कब किया गया था, पारित कब किया था? 2007, 2001, 1995 या फिर 2013। सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 2013 को। डेट याद रखिएगा कि 9 दिसंबर, 9 दिसंबर 2013, ठीक है ना, 9 दिसंबर 2013 को ये महिलाओं का यौन उत्पीड़न अधिनियम को पारित किया गया था। ठीक है, यह अधिनियम कार्यस्थल पर महिला श्रमिकों के किसी भी प्रकार का यौन उत्पीड़न को पर रोक को लगाता है, ठीक है, प्रतिबंधित करता है। ठीक है, याद रखिएगा 9 दिसंबर 2013। ठीक है, नौवां प्रश्न, नौवां प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है। ठीक है, सुमेलित नहीं है उसको बताना है। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम 1948, क्या ये सुमेलित है? जी हाँ, ये सुमेलित है। अगर पीछे का आपने याद किया होगा तो ये सुमेलित है। दूसरा, मातृत्व लाभ अधिनियम 1961, ये भी सुमेलित है। बोनस अधिनियम का भुगतान 1971, नहीं, ये वाला असुमेलित है, सुमेलित नहीं है। बोनस अधिनियम का भुगतान अधिनियम जो है ये 1971 का नहीं बल्कि ये 1965 का है। ठीक है, 1965 में पारित किया गया था। और ट्रेड यूनियन अधिनियम जो है 1926 का, ये वाला सुमेलित है। इस प्रकार इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो कि सुमेलित नहीं था। उसका जो बोनस अधिनियम का भुगतान अधिनियम है 1965 का अधिनियम है। ठीक है ना। दसवां प्रश्न, ये हमारा आज का दसवां और लास्ट अंतिम प्रश्न जो कि इंपॉर्टेंट है। क्या है कि ठेका श्रम विनियमन एवं उन्मूलन अधिनियम 1970 के अनुसार श्रम अनुज्ञप्ति प्राप्त करना अपेक्षित करने के लिए श्रमिकों को कि, श्रमिकों की न्यूनतम संख्या क्या है। ठीक है, मतलब ऐसी कौन सी संस्था है जहाँ पे न्यूनतम उतनी श्रमिक कार्यरत होना ही चाहिए तब उनको अनुज्ञप्ति प्राप्त हो पाएगा, ठीक है, श्रम अनुज्ञप्ति प्राप्त हो पाएगा। 100, 50, 20 या फिर 10, क्या इसका आंसर होना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है, ठीक है। 20 या फिर 20 से अधिक होना चाहिए, 20 या फिर 20 से अधिक, मिनिमम 20 होना चाहिए, ठीक है, याद रहेगा। देखिए अनुज्ञप्ति आवेदन के साथ कुछ उनके लिए अनुज्ञप्ति शुल्क भी लिया जाता है, ठीक है। जब वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराने जाएंगे तो कुछ अनुज्ञप्ति शुल्क लिया जाता है। जैसे अगर 20 श्रमिक हैं, ठीक है, 20 श्रमिक है तो उनके लिए 15-15 रुपये लिया जाता है, ठीक है। अगर मान लो 20 से अधिक, ठीक है, मतलब 21 से लेके 50 तक हो गए तो उनके लिए 37.50 रुपये लिया जाता है। अगर 51 से लेके 100 वहाँ पे कार्यरत हैं, ठीक है, 51 से लेके 100 तक, ठीक है, तो उनको 75 रुपया। 101 से लेके 200 तक हैं तो 150 रुपया। दो सौ से, सॉरी, दो सौ एक से लेके अगर, हम्म, कहाँ हो गया, 101 से 200, 151, अच्छा 100, ठीक है, इतना ही याद रखिए, ठीक है, इतना याद रखना है। एक चीज़ याद रखिएगा कि जो अनुज्ञप्ति की जो वैधता है वो एक वर्ष का होना चाहिए, ठीक है। अनु-, अनुज्ञप्ति की जो वैधता है कितना है, एक वर्ष है, या फिर जैसे ही एक वर्ष होगा तो फिर से उसको 5 रुपये का शायद एक्स्ट्रा शुल्क दिया जाता है और फिर से उसको लागू कर दिया जाता है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा 51 से 100 तक कितना हो गया, 75 हो गया। फिर अगर, अगर देखेंगे तो 151 से लेके 200 तक लोग हैं तो उनके लिए 150 रुपया लिया जाता है, ठीक है। फिर 400 से कम है और 201 से अधिक है तो इनके लिए 300 रुपया लिया जाता है। मैं भी सोचा इसको बता ही देता हूँ। और फिर 400 से अधिक अगर रहेंगे, ठीक है, 400 से अधिक कितना भी है तो उनके लिए 375 रुपया अनुज्ञप्ति शुल्क लिया जाता है। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो के अंदर भी 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखा, ठीक है। तो आप अपना, अभी तक मैंने 30 क्वेश्चन आपके लिए एक्सप्लेन कर चुका है, ठीक है। ये तीसों के तीसों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से पढ़ना है, नोट डाउन करना है और रिवीजन करना है, ठीक है। क्योंकि आप उम्मीद कर रहा हूँ कि बहुत कम लोग हैं जो ये सारे टॉपिक्स को पहले पढ़े होंगे, सबके लिए ये नया ही है, ठीक है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करें इसको, जितना मैंने पढ़ाया उसको बार-बार आप पढ़ें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।